नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बहुत बड़ी खबर आते हुए दिख रही है एक Stock के लिए जिसका नाम है MCX, मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज। ये वही शेयर है जिसने अपने इन्वेस्टर्स का पूरी तरीके से पेशेंस टेस्ट किया, लेकिन एट द एंड जब पैसा बनाना शुरू किया तो तीन गुना तो हो चुका है और यहां से अभी तो तेजी शुरू हुई है, ऐसा कह सकते हो आप, क्योंकि कंपनी बीते एक साल से जिस चीज को लेकर सेबी से बात कर रही थी, सेबी से थम्स अप मांग रही थी, उसका थम्स अप अब आने की तैयारी है। एमसीएक्स ने सेबी से कहा था कि हम नेचुरल गैस के और क्रूड के मिनी कॉन्ट्रैक्ट्स लॉन्च करना चाहते हैं और ये बहुत समय से बात चल रही थी, लगभग एक साल हो गया, उस पर अब Approval आ सकता है सेबी का, ये खबर है। और इस खबर के चलते शेयर का प्राइस आज रॉकेट हो गया है, लेकिन पोजिशनली बहुत बड़ा पैसा बनाने की दम रखता है यहां से। अब एक एग्जांपल से समझाऊं तो बीएसई, आप सभी को पता होगा बीएसई का शेयर कितने समय से बाजार में है, कैसी परफॉर्मेंस है, लेकिन बीते दो सालों में जो हुआ है उसने निवेशकों को पैसा नहीं वेल्थ बना के दिया है दो साल में। ऐसा क्या हो गया बीएसई में अचानक? वॉल्यूम्स तो आज भी एनएसई पे ही ज्यादा है। हुआ ये कि बीएसई ने लॉन्च करा सेंसेक्स का कॉन्ट्रैक्ट और वो बाजार को बेहद पसंद आया, बाजार को पसंद आया, वॉल्यूम्स आए, बीएसई को प्रॉफिट हुआ, जिसके बाद बीएसई का मुनाफा हर महीने अपने आप बहुत तेजी से बढ़ने लगा, क्योंकि सेंसेक्स में ट्रेड बढ़-, बढ़ने लगा और इसी की वजह से बीएसई का शेयर देख सकते हैं आप 400-500 वाला आज 3000 खड़ा है। अब एमसीएक्स की बात करूं तो 1200-1500 से Stock 4000 तो हो गया है, लेकिन ये तो मिनी कॉन्ट्रैक्ट्स का Approval आया अगर सेबी से, ट्रस्ट मी गेम चेंजर साबित होगा, क्योंकि नेचुरल गैस में बहुत ट्रेड होता है और क्रूड के बारे में तो आप सभी को पता ही है। तो मिनी कॉन्ट्रैक्ट्स लाने की तैयारी में एमसीएक्स का शेयर, जिसकी वजह से आज तो हो गया है भाई, भयंकर तेजी में, शानदार मूव देता हुआ दिखा है। एग्जा-, आ, एग्जैक्टली बात करूं तो thirty seven hundred thirty two rupees पे एक सौ पैंतीस रुपए की तेजी देखने को मिली है। उन्नीस हजार करोड़ के मार्केट कैप पे आज भी उपलब्ध है ये कमोडिटी का एक्सचेंज, भारत का कमोडिटी एक्सचेंज उन्नीस हजार करोड़ में मिल रहा है आपको। ये देख लो आप, क्या ये वैल्यूएशन जस्टिफाइड है? मेरे को नहीं लगता कहीं से कहीं तक भी जस्टिफाइड है। ये तो शुरुआत है, आप यही कह सकते हो, क्योंकि बड़ी तेजी अभी बची हुई है। एमसीएक्स ने बहुत समय कंसोलिडेशन दिखाया। अगर आप इसका चार्ट ओपन करेंगे ना दस बीस साल का, तो 2012 में ग्यारह सौ रुपए का था, 2023 में 1500 का था। अब देख लो आप क्या पैसा बनाया इसने। अब चलना शुरू हुआ है। ये लेट श्री राकेश झुनझुनवाला जी को भी परेशान करके गया है, मैं बता दूं, उनकी पोर्टफोलियो में भी लंबे समय से पड़ा था, पर पैसा नहीं बनाया इसने, पैसा अब बनाना शुरू करा इसने। तो ये एक बहुत बड़ी खबर आते हुए दिख रही है एमसीएक्स के लिए। Stock के बारे में और डिटेल्स दूं तो आपको याद होगा ये 63 मून्स का एक सॉफ्टवेयर यूज करते थे, जिसका इन्हें जो मंथली जो पेमेंट करनी पड़ती थी उनके टोटल रेवेन्यू जितनी थी।
जिसकी वजह से इन्हें कंटिन्यू घाटा होता ही जा रहा था, होता ही जा रहा था। लेकिन अब फाइनली जाके इनके लिए सब कुछ पॉजिटिव हो रहा है, क्योंकि वो 363 मून्स का सॉफ्टवेयर स्विच टीसीएस पे हो चुका है, जहां से इन्हें मुनाफा बनने लगा है अब। और ये जो कॉन्ट्रैक्ट्स की बात है वो अलग प्रॉफिटेबल होगी। आप देखें इनके नंबर्स, तो कंपनी लगभग आपके लिए जो लास्ट क्वार्टर दिसंबर की बात करूं तो 5 करोड़ का घाटा है, सितंबर में 19 करोड़ का था, जून में 19 करोड़ का फायदा था। अभी कंपनी धीरे धीरे मुनाफे में आ रही है। आप देखें ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी का आ, अभी तो लॉस में, लेकिन जल्दी मुनाफे में आएगा। टीटीएम बेसिस पे अगर आप देखें आप तो 1 करोड़ का केवल प्रॉफिट है, लेकिन यहां से जो तेजी पकड़ेगा प्रॉफिट उसकी वजह से शेयर का प्राइस भाग रहा है। मार्च 2023 की बात करूं यानी एफ वाई ट्वेंटी थ्री की, तो एक सौ उनचास करोड़ का मुनाफा बनाया था। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ अगर मैं देखूं तो 5 साल की 14% है, 3 साल की माइनस सिक्स परसेंट है, टीटीएम बेसिस पे माइनस हंड्रेड परसेंट है। प्रॉफिट नहीं है फिर भी शेयर चल रहा है। क्यों? क्योंकि बाजार को दिख रही हैं चीजें, बाजार को पता है ये ऐसे नहीं ऐसे ऐसे करेगा। अभी क-, Stock का प्राइस देखें तो एक साल में 137% भाग चुका है, 3 साल में लगभग 33% की रफ्तार से भागा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करूं तो प्रमोट, अ, एफ आई आई इसके पास 26.61% है, जो कि बढ़ता ही जा रहा है स्टेक। जून क्वार्टर में 24.84% था, सितंबर में 25.31% हुआ, अभी 26.61% हो चुका है। डीआईआई की बात करें तो इनका स्टेक हल्का हल्का कम हुआ है, 53% पे अभी भी बना हुआ है, और पब्लिक के पास 20% का स्टेक है यहाँ पे। आगे बात करूं अगर पब्लिक कैटेगरी में कोई बड़ा नाम है तो, आ, बड़ा नाम अभी तो नहीं दिख रहा है मेरे को यहाँ पे, आ, राकेश जी का नाम जरूर आ रहा है बट उसमें कोई परसेंटेज स्टेक नहीं दिख रहा है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये Stock एक ऐसा शेयर है जिसको अभी बेचना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए, टेक्निकली भी बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। स्टॉप लॉस काफी डीप निकल रहा है, इकतीस सौ बीस परसेंट के करीब का है, तो स्टॉप लॉस तो मैं आपके साथ सजेस्ट नहीं करूंगा, बट ये जरूर कहूंगा जिसके पास है अभी होल्ड करें, जल्दबाजी में ना निकलें। छोटा स्टॉप लॉस रखें तो 3560 का रख सकते हैं, आज का लो जो है उसको फॉलो कीजिए। ऊपर में Stock 4000 के ऊपर निकलेगा और मेरे को लगता है फ्रेश लाइफाई लगाने के बाद Stock में और बड़ा मूव आता हुआ दिख सकता है आपको। तो ये मेरी तरफ से अपडेटेड वीडियो थी, होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.